कलयुग का कवच क्यों कहते हैं रुद्राक्ष को? हमारे पौराणिक कथाओं में रुद्राक्ष का काफी महत्व है। हिंदी ग्रंथों के अनुसार रुद्राक्ष की उत्पत्ति शिव के नेत्रों से हुई है। इसे धारण करने से व्यक्ति प्रगति के पथ पर अग्रसर हो जाता है। ऐसा कहा जाता है कि रुद्राक्ष व्यक्ति को एक सुरक्षा कवच प्रदान करता है, जिससे व्यक्ति बुरी शक्तियों से हमेशा बचा रहता है। रुद्राक्ष एक मुखी से लेकर 21 मुखी तक होते हैं, जिन्हें अलग अलग प्रयोजन के लिए पहना जाता है। इसलिए रुद्राक्ष को धारण करने से पहले किसी अच्छे ज्योतिष की सलाह जरूर लेनी चाहिए। किसी भी जगह से रुद्राक्ष को खरीदकर नहीं पहनना चाहिए। रुद्राक्ष एक खास तरह के पेड़ का बीज होता है। ये पेड़ आमतौर पर पहाड़ी इलाकों में एक खास ऊंचाई पर पाया जाता है। रुद्राक्ष सिर्फ बुरी शक्तियों से नहीं बचाता है, बल्कि ये भी बताता है कि पानी पीने लायक है या नहीं। रुद्राक्ष को पानी के ऊपर पकड़कर रखने से अगर वह खुद ब खुद घड़ी की दिशा में घूमने लगे तो इसका मतलब है कि वह पानी पीने लायक है। अगर पानी जहरीला या हानि पहुंचाने वाला होगा तो रुद्राक्ष घड़ी की दिशा से उल्टा घूमेगा। पुराने जमाने में जब साधु संत कई सालों तक जंगलों में रहा करते थे तो वे रुद्राक्ष की सहायता से ही पता लगाया करते थे तालाब का पानी पीने लायक है या नहीं। रुद्राक्षी को किसी अच्छे मुहूर्त में धारण करना चाहिए। जिस रुद्राक्ष की माला से आप जाप करते हैं उसे कभी धारण नहीं करना चाहिए। इसे अंगूठी में नहीं जड़ाना चाहिए। पूरे नियमों के साथ रुद्राक्ष धारण करने से व्यक्ति के सारे कष्ट दूर होते हैं। कहा जाता है कि जिन घरों में रुद्राक्ष की पूजा होती है वहां मां लक्ष्मी का वास होता है। यह भगवान शंकर की प्रिय चीज मानी जाती है। रुद्राक्ष कई मुखी होते हैं। हर रुद्राक्ष की अपनी उपयोगिता होती है। एकमुखी रुद्राक्ष। एकमुखी रुद्राक्ष को शिवजी का ही रूप माना जाता है। इसे धारण करने से हमेशा मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। दोमुखी रुद्राक्ष। इसे धारण करने से व्यक्ति की सभी प्रकार की मनोकामना पूर्ण होती है। तीनमुखी रुद्राक्ष। जिन लोगों को विद्या प्राप्ति की अभिलाषा है उन्हें तीनमुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। चारमुखी रुद्राक्ष। जबकि चारमुखी रुद्राक्ष को धारण करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। पांचमुखी रुद्राक्ष। अगर आपके जीवन में एक के बाद एक परेशानी आ रही है तो पांचमुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। इससे सभी समस्याएं हल होती है। छहमुखी रुद्राक्ष। इसे भगवान कार्तिकेय का रूप माना जाता है। जो व्यक्ति इस रुद्राक्ष को दाहिनी बांह पर धारण करता है उसे पापों से भी मुक्ति मिल जाती है। सातमुखी रुद्राक्ष। अगर आप धनवान बनना चाहते हैं तो सातमुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। आठमुखी रुद्राक्ष।
जबकि आठमुखी rudraksha धारण करने से व्यक्ति अकाल मृत्यु से शरीर का त्याग नहीं करते हैं। ऐसे लोग पूर्ण आयु जीते हैं। नौमुखी rudraksha, ये महाशक्ति के 9 रूपों का प्रतीक है। ऐसे लोग सभी सुख सुविधाएं प्राप्त करते हैं। समाज में खास पहचान भी मिलती है। दसमुखी rudraksha, जबकि दसमुखी rudraksha व्यक्ति की हर मनोकामना पूरी करता है। 11मुखी rudraksha, जो व्यक्ति इस rudraksha को धारण करता है वह हर क्षेत्र में अपनी पहचान बनाता है। 12मुखी rudraksha, जबकि 12मुखी rudraksha धारण करने से 12 आदित्यों की विशेष कृपा प्राप्त होती है। 13मुखी rudraksha, इस rudraksha को धारण करने से व्यक्ति भाग्यशाली बन सकता है। 14मुखी rudraksha, इसे धारण करने से पाप से मुक्ति मिलती है, व्यक्ति को पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको इस चैनल के माध्यम से रोचक जानकारियां दे सके। आप हमारे साथ जुड़े रहिए। ये वीडियो अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।